हम क्या सोचते हैं, समस्या नहीं आवे, लेकिन समस्या नहीं आवे ये होनी नहीं है, रंग सोचते हैं हम, इसलिए कुछ फायदा होता ही नहीं, समस्या का काम है आना, वो आएंगी क्योंको कल योग का अर्थी कल है, लेकिन हमको उससे पार होना है, जैसे मानों देखो, आप रास्ते पर जा रहे हैं कोई आपके सामने बरा पत्थर या कोई भी ऐसी चीज आ जाती है तो आप क्या करेंगे आप पत्थर को हटाने लगेंगे बरा बारी पत्थर है उसको हटाने लगेंगे तो आपका तो टाइम ही गया आप क्या करेंगे किनारे करके चले जाएंगे जो तो समझदार होंगा वो ऐसा ही करेंगा या उस कोई सोचता रहेंगा ये पथर किसने फैंका, क्यों फैंका, उद्धिवानी नहीं है, फैंका, बद्धिवानी नहीं है, ये ये सोचने लगेंगे तो आपका, में शान्ती आवे लेकिन ये समझ रांग है समझ या नहीं हटनी है हमको अपना साधन अपनाना है जैसे गर्मी के सीजन में गर्मी नहीं हटेंगे अभी बारश है आप लोग आए हो हम समझते हैं बारश आती है आने जाने में आपको मश्कल नहीं होता होगा कोई चाते थोड़ी सबी लेके आए होगे लेकिन आप सोचो बारश आवे ही नहीं हो सकता है हम सोचे हमारे मेमान आए है उन्हों को तकलीफ होती है बारश आवे ही नहीं नहीं हो सकता है सीजन है बारश की बारश आएंगी लेकिन हम यह परबंद करें आपको चाहता देवे कुछ भी देवे जिसे आपको कश्ट नहीं हो यही राइट है ना ऐसे समस्याओं में भी समस्या नहीं आवे हम यह उल्टा सोच रहे है समस्या आनी है लेकिन हम को उसकी विदी चाहिए अब विदी क्या चाहिए आत्मा में शक्ति चाहिए जैसे मानो क्रोध आता है क्रोध को सामना करने की शक्ति है सहन शक्ति अगर आप में सहन शक्ति है आपको क्रोध नहीं आ सकत आल्टरनेट है ना रात और दिन जैसे तो सहन शक्ति आज मनुश में है सहन शक्ति बच्चे में भी नहीं है तो सहन शक्ति के अभाव होने के खारण अगर हमारे को चाहता नहीं है तो हमको बारिश की तकलिफ जरूर सहन करनी पड़ेंगी ना हम कहेंगे कि मेरे लिए बारिश आवे ही नहीं हो सकता है ऐसे ही आत्मा में सहन शक्ति अगर है तो क्रोध को जीच सकती लेकिन सहन शक्ति आज नहीं है क्योंकर आत्मा निर्वल हो चुकी है सहन शक्ति किसे मिले जैसे कार वो होती है उसकी बैटरी डाउन हो जाती है तो हम क्या करते है बैटरी को चार्ज करने के लिए गैराज में ले जाएंगे न कि ऐसी गैराज हमारे पास आएंगी क्या हमको गैराज के पास जाना परेगा न तो ये आत्मा की बैटरी बिलकुल ही समझो एक दम निल तक आके पहुंची बिलकुल ताकत नहीं है न सहन शक्ति है न निर्ने शक्ति है न समाने की शक्ति है कोई शक्ति है आजकर है यह नहीं तो नहीं है तो हमको बैटरी अपनी आत्मा की चार्ज करनी है कहां जाए ये शक्तियां कहां से मिलेंगी परवात्वा से मिलेंगी ना उससे connection जोडना परेंगा ना हमको अभी देखो हमको माई का connection चाहिए तो तार का connection जोड़ा है ना जोडने के बिना थोड़ी आप सुन सकते तो हमारी आत्मा में भी निर्बलता जो आ गई है न उसको बल चाहिए तो परमात्मा से जब तक मन नहीं लगाएंगे न तब तक पाके मन में वो शक्तिया आज नहीं सकती है मन में शक्तिया यह आत्मा शक्तिया चाली हो जाए इसके लिए हम बार बार सबी को निमंतरन देते हैं आके मेडिटेशन सीखो और यहां क्यों बुलाते हैं इसलिए बुलाते हैं क्योंकि यहां का वायू मंडल बहुत मदद देता है